नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा market analysis. सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे market किस तरीके का हो सकता है। तो कल हमने market में आ, कोई खासा बात नहीं कही थी, हमने कहा था बस यहाँ से अगर market ऊपर जाता है तो हमें एक अपसाइड मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है। दोनों ही Nifty BANKNIFTY दोनों ही बुलिश दिखाई दे रहे हैं। अभी जो market में सिचुएशन बनी मैं वो एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको। देखिए, जब भी मैं आपको ये चीज़ बताता हूँ कभी भी आ, आ, अब यहाँ से जैसे market में गैप अप ओपनिंग हुआ और चूंकि आज Nifty का एक्सपायरी था तो 24,400 का जो ये लेवल है ये एक रेजिस्टेंस की तरह market में एक्ट किया, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर अब जैसे यही आ, यही आ, जैसे जब भी market में एक्सपायरी होती है तो बहुत बार ये होता है कि जैसे market में गैप अप ओपन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो प्रीमियम चल रहा था 24,400 का, वो कॉल ऑप्शन का जो प्रीमियम होगा वो उतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन गैप अप ओपन हुआ फिर एक अपसाइड मोमेंटम भी हुआ, तो ये जो कॉल का प्रीमियम है 24,400 का, इसमें काफ़ी इंक्रीज आ गया, ठीक है, इसमें काफ़ी राइज आ गया। तो ये लोग क्या करते हैं, जैसे ही इस लेवल के आसपास आता है, अब ये क्योंकि साइकोलॉजिकल नंबर है, राउंड लेवल है, ठीक है, तो यहाँ पर आने के बाद ये लोग क्या शुरू कर देते हैं, यहाँ पर शॉर्ट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। इस वजह से जब market किसी भी एक्सपायरी वाले दिन किसी इंपॉर्टेंट लेवल पर पहुंचता है तो वहाँ पर प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा होते हैं और सेलर्स को, ऑप्शन सेलर्स को ये लगता है कि बस यहाँ पर अगर सेल किया और यहाँ पर अगर सेल करते हैं तो मुझे केवल एक दिन ही सही होने की ज़रूरत है, मुझे अच्छा खासा प्रीमियम मिल जाएगा यहाँ पर, जो इस केस में यहाँ पर नहीं मिल रहा था। यहाँ पर अगर market रहेगा तो ये इतने दूर, इतना ओटीएम का प्रीमियम मतलब 200 पॉइंट्स या 100 पॉइंट, 150 पॉइंट ओटीएम का प्रीमियम उतना ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन जब यहाँ पर market मूव कर गया होगा तो यहाँ पर एक अच्छा प्रीमियम इनको मिल रहा होगा और एक अच्छा रेजिस्टेंस भी बन सकता है। तो उस हिसाब से यहाँ पर शॉर्टिंग market में शुरू हो जाती है और फिर उसी को देखते फिर market ऑलमोस्ट पूरे टाइम साइडवेज ही रहा, कोई खासा मोमेंटम यहाँ पर किया नहीं, ठीक है। तो यही बात आ जाती है जब भी market में गैप अप ओपनिंग हो जाती है, आपके आपने जो चीज़ सोची है उसके अलावा अगर market में गैप अप ओपनिंग हो जाए तो बहुत ज़्यादा चांसेस में market में ये आते हैं कि या तो market में वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि जो लोगों ने सोच के बैठा होता है, जो लोग सोच के बैठे होते हैं कि यहाँ से ट्रेड लेंगे, यहाँ से ट्रेड लेंगे, ऑलमोस्ट अब यहाँ पर भी market एक रेजिस्टेंस के आसपास ही ओपन हुआ, फिर वहाँ से जब नीचे गिरा तो फिर से यहाँ पर एक शार्प फॉल आता हुआ दिखाई दिया, लेकिन इन दी एंड market ने आपको ठीक ठीक रिकवरी यहाँ पर करके दे दी है। अभी यहाँ पर क्या करना चाहिए वो हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, हमारे लिए बाइंग लेवल तो अभी भी यही रहेगा, ठीक है, बाइंग लेवल अभी भी हमारे लिए यही रहेगा कि बॉस इसके ऊपर अगर market निकलता है विच इज़ 53,200 के अगर ऊपर market निकलता है टू हंड्रेड या फिर मैं थ्री हंड्रेड ले लूँ, फिफ्टी थ्री थ्री हंड्रेड के ऊपर का मार्केट निकलता है तो यहाँ से हम मार्केट में सोच सकते हैं हाँ यहाँ से कुछ बाइंग हो सकती है मार्केट में, ठीक है। सेलिंग के लिए फिफ्टी थ्री थाउजेंड के नीचे मार्केट को ट्रेड करना पड़ेगा और इसके नीचे जब मार्केट फिफ्टी टू एट हंड्रेड के नीचे मार्केट प्राइस एक्शन बनाना शुरू करेगा तब हम कुछ सोच सकते हैं। और वो भी देखिए उतना बड़ा टारगेट यहाँ पर भी नहीं होगा, क्योंकि ना ये गैप फिल जब करने आएगा तो यहाँ पर फिर से मार्केट सपोर्ट लेने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे मार्केट के, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा हमें एक बड़े आ, आ, यहाँ पर इस तरीके से, या तो ये इस तरीके से इसको देखा जाए कि यहाँ से ऊपर गया फिर मार्केट नीचे आ रहा है, इसको इस तरीके से देखा जाए तो वो एक बात हो सकती है। लेकिन उससे पहले मार्केट को पहले आप हमें साबित कर लेने दीजिए कि मार्केट कहाँ पर मूव कर रहा है, क्या फिफ्टी टू एट हंड्रेड के नीचे मार्केट मूव कर रहा है, प्राइस एक्शन बना रहा है, तो यहाँ पर हम एक छोटा बेट मार्केट में ले सकते हैं और पहला हमारा टारगेट हो जाएगा फिफ्टी टू थाउजेंड के आसपास, फिफ्टी टू टू हंड्रेड इस जोन के आसपास हमारा पहला टारगेट हो जाएगा। और उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, कैसा मार्केट पैटर्न बना रहा है। उसके बाद मार्केट में हम या तो डाउन साइड यहाँ पर यहाँ पर ट्रेल करते चलेंगे, या फिर मार्केट अगर इस तरीके से अपसाइड पर मूव करेगा तो हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट होगा, उस केस में बात करेंगे। वहीं अगर मार्केट मान लीजिए हायर लेवल्स को क्रॉस कर रहा है तो यहाँ पर कोई भी शंका नहीं रहनी चाहिए, यहाँ पर बाइंग हम लोग प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अगर वीकली क्लोज देखें, कल का ही दिन बाकी है, तो वीकली क्लोज तो अभी भी बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, कोई भी वीकनेस नहीं है वीकली क्लोज में, कोई भी वीकनेस यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है, ठीक है। Nifty में भी अगर आप देखेंगे वीकली क्लोज तो काफ़ी स्ट्रांग ही दिखाई दे रही है, कोई भी वीक नहीं, वीकनेस नहीं दिखाई दे रही है यहाँ पर वीकली क्लोज में, ठीक है। तो अब <clears throat> कोई भी वीकनेस यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही, तो मैं अभी आपको ये भी नहीं कहूँगा कि यहाँ पर किसी भी तरह का आप, जब तक कि देखिए जब तक हमें चार्ट पर इंडिकेशन नहीं दिख जाएगा ना मार्केट में आ, सेल करने का, तब तक हम प्लान नहीं करेंगे, ठीक है। और चार्ट पे इंडिकेशन कैसा दिखेगा मार्केट में, चार्ट पे इंडिकेशन आपको तुरंत दिखाई देने लग जाएगा, जैसे ऐसे कैंडल्स बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, आ, थोड़े बड़े कैंडल्स बनने शुरू हो जाएंगे, सेलिंग साइड पर मार्केट में प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा, जैसे ये कैंडल्स बनने शुरू हो जाएंगे, फॉलो अप आना शुरू हो जाएगा। ये ये आपको साइन दे जाएगा मार्केट कि हाँ यहाँ पर आ, मार्केट में अभी देख रहे हैं ना आप, अभी बार बार मार्केट में गैप अप ओपनिंग ही हो रही है, यहाँ पर गैप अप हुआ, यहाँ पर गैप अप हुआ, यहाँ पर गैप अप हुआ, ठीक है। आ, बहुत ही कम चांसेस है यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ और मार्केट तुरंत पिक कर गया, एक भी टिक्स ने नीचे नहीं लगाया गैप डाउन ओपन होने के बाद, ठीक है। यहाँ पर आ, आ, यहाँ पर ऑलमोस्ट फ्लैट ओपन हुआ, मतलब बहुत, मतलब काफ़ी बार मार्केट दस में से सात बार आ, दस में से सात बार मार्केट क्या कर रहा है, गैप अप ओपनिंग दे रहा है, ठीक है। तो जब भी मार्केट में गैप अप ओपनिंग हो रही है, इसका मतलब ये है कि मार्केट में सेंटिमेंट अभी भी पॉजिटिव है, ठीक है। मार्केट में सेंटिमेंट पॉजिटिव है उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी भी मैं यही कहूँगा कि बुलिश ही रहेंगे, कोई भी खासा आज तो उतना कुछ मोमेंटम हुआ नहीं, कल के क्लोज के आसपास ही मार्केट ने आज भी क्लोज दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर अभी भी कोई भी नेगेटिव साइन नहीं बना है, ठीक है। मेजर जो पिवट है वो ये वाला पिवट रहेगा मार्केट के लिए 52,000 का, जो बड़ा पिवट रहेगा, क्योंकि इसको मार्केट डिफेंड करके ऊपर गया है, ठीक है। तो इस पिवट के नीचे नहीं मार्केट को आना होना, ठीक है। इसके नीचे अगर मार्केट आ जाएगा तो फिर मार्केट में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएंगी बड़े टाइम फ्रेम पर, ठीक है। तो 52,000 एक मेजर पिवट हमारे लिए रहेगा, जो पिछली बार भी था हालांकि, लेकिन उसके बाद मार्केट गैप अप ओपन हो गया, वहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। हायर लेवल्स पर ही है मार्केट अभी भी। तो यहाँ पर अभी भी मैं यही कहूँगा कि दोनों ही, Nifty हो चाहे Bank Nifty हो, कोई भी नेगेटिव साइन नहीं है। बार बार मार्केट गैप अप जरूर ओपन हो रहा है, <clears throat> गैप अप ओपन हो रहा है और मार्केट में सेलिंग आ रही है, ठीक है। तो गैप अप ओपन होने से जो ये गैप अप मार्केट में ओपनिंग हो रही है, ठीक है, गैप अप जो ओपनिंग हो रही है ये तो पॉजिटिव सेंटीमेंट को दिखा रही है। जो सेलिंग आ रही है अब वो ये भी दिखा रही है कि लो कॉन्फिडेंस भी दिखा सकती है वो, ठीक है। ये, ये भी हो सकता है कि लोअर कॉन्फिडेंस है मार्केट में थोड़ा सा, कि गैप अप के बाद मार्केट सस्टेन नहीं कर रहा है, या फिर ये हो सकता है कि बार बार मार्केट में लोग अपना जो प्रॉफिट है या फिर आ, जो गैप अप से मार्केट को मुनाफा, जो भी मुनाफा आ रहा लोगों को, वो बुक कर रहे हैं, ये भी एक चीज़ हो सकती है, ठीक है। तो आ, हमें केवल थोड़ा सा वेट अभी करने की ज़रूरत है, ज़्यादा बड़े बेट अभी मत डालिएगा। अगर मार्केट हाई क्रॉस करता है तो यहाँ पर बाइक साइड पे हम प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट थोड़ा ये ग्रीन कैंडल के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू करेगा तो थोड़ा सा डिफिकल्टी मार्केट में हमें दिखाई देगी, ठीक है। Open Interest देखेंगे तो आज तो पहला ही दिन है, कोई खासा Open Interest बड़ा क्रिएट हुआ नहीं होगा। और अगर Bank Nifty देखें तो 53,000 इंपॉर्टेंट लेवल है। FII एक्टिविटी देखें तो कल की जैसी ही एक्टिविटी है आज भी, कोई भी चेंज नहीं है। एफ आई आईज और थोड़ा F I Is super bullish हैं, ऑप्शंस में भी बुलिश हैं और फ्यूचर्स में भी बुलिश हैं, बहुत अच्छे से बुलिश हैं ये लोग, ठीक है। प्रो थोड़ा सा कॉशन में है अभी, ठीक है, कॉशन लेके चल रहा है कि यार यहाँ पर क्या होगा क्या नहीं होगा। क्लाइंट है सुपर बेयरिश, ठीक है, क्लाइंट सुपर बेयरिश है, तो ये ऑलमोस्ट आप प्रो कह लीजिए न्यूट्रल पोजीशन लेके बैठा हुआ है, कोई बड़ी पोजीशन नहीं है यहाँ पर भी, ठीक है। अगर मैं ऑप्शन देखता हूँ तो कॉल खरीदे हुए हैं, बेचे हुए पुट्स हैं, हालांकि ये बुलिश पोजीशन ही है, जो ऑप्शन पोजीशन है वो बुलिश पोजीशन है, लेकिन आज इन्होंने कॉल्स बेचे हैं, ठीक है। तो वो थोड़ा सा इंडिसाइसिवनेस इस वजह से यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको कि इंडेसाइ आप सोच रहे होंगे इंडिसाइसिवनेस क्यों है, तो इंडिसाइसिवनेस इसीलिए है कि ये हैं तो कॉल में लॉन्ग, लेकिन आज इन्होंने कॉल बेचे हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कॉशन में लग रहे हैं मुझे कि एक बार मार्केट डिसाइड करे कहाँ जाना है, उसके बाद यहाँ पर ये प्लान करेंगे। फ्यूचर्स में थोड़ा नेगेटिव है ये भी, उतने हैवी पोजीशन नहीं है, लेकिन हाँ नेगेटिव है, जितने भी छोटी पोजीशन है उतनी भी नेगेटिव ही है अभी, ठीक है। F I I super bullish है, क्लाइंट काफ़ी बेरिश है, ठीक है, सुपर नेगेटिव है। तो all in all F I A देखिए चार्ट में कोई भी इशू नहीं दिखाई दे रहा है अब तक। केवल एक ही प्रॉब्लम है कि बॉस मार्केट में गैप अप ओपनिंग होके मार्केट कंटिन्यू नहीं कर रहा है, अपसाइड पर कंटिन्यू नहीं कर रहा है, फॉलो अप नहीं दे रहा है, ठीक है। लेकिन बहुत बार जो बुलिश मार्केट होता है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स यही होती है कि मार्केट गैप अप ओपन हो हो के ऊपर चला जाता है, ठीक है। जैसे कई बार आप देखेंगे यहाँ पर भी जो छोटे छोटे मोमेंटम होते हैं, मार्केट गैप अप ओपन होता है, market gap sorry market gap up open हुआ, मार्केट फिर से फ्लैट ऑलमोस्ट, यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ, गैप डाउन हुआ तुरंत ऊपर चला गया, फिर गैप अप ओपन हुआ, ठीक है। इस तरह छोटे छोटे गैप अप गैप्स में मूवमेंट करके मार्केट ऊपर निकल जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर भी आप देखोगे तो यहाँ पर भी यही हो रहा है, जैसे यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर भी यही हो रहा है, ठीक है। तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। लेकिन एक मैं बुलिश भी अगर व्यू आपका है तो मैं यही कहूँगा कि थोड़ा कम बेट डालिएगा, थोड़ी मिनिमम बेट डालिएगा, क्योंकि मार्केट अगर मैं आपको इसमें दिखाऊँ, लाइन चार्ट पर दिखाता हूँ, तो मार्केट अभी कंटिन्यूसली स्ट्रेट अभी ऊपर ही चलता जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रेट मूव किया, ऊपर ही चल रहा है अभी, कोई भी खासा बड़ा मार्केट में कोई भी देखिए एक हेल्दी मोमेंटम मार्केट में कैसा होता है ना कि मार्केट अच्छा अपसाइड मूव किया, ठीक है, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा नीचे जाए, फिर उसके बाद मार्केट वापस अपसाइड पर प्राइस पकड़े, ठीक है। तो ये हेल्दी मोमेंटम है मार्केट में, ठीक है। तो उसके बाद इस इन इस मोमेंटम में क्या होता है कि मार्केट में आपको अच्छी जगह भी मिलती है बायर्स को। आ, अब जैसे यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक मार्केट में स्ट्रेट मोमेंटम इस तरीके का आपको होता हुआ दिखाई दिया, फिर मार्केट काफ़ी टाइम तक ये कंसोलिडेट है, फिर मार्केट में एक बहुत टाइम तक साइड साइडवेज मोमेंटम शुरू हो गया, ठीक है। तो या तो ये हो सकता है कि यहाँ पे इसके बाद मार्केट में अगर मार्केट थोड़ा और स्ट्रेट मूव कर जाता है तो फिर मार्केट में आपको जिगजैग साइडवेज मोमेंटम आते हुए दिखाई दें, लेकिन वो थोड़ा लंबी स्टोरी, दूर की स्टोरी है। अभी जो सिचुएशन है वो बुलिश ही है, लेकिन चूंकि मार्केट में स्ट्रेट मोमेंटम हो रहा है तो मैं आपसे ये कहूँगा कि थोड़ा पोजीशन संभाल के ही ट्रेड करना है, ठीक है। तो कुल मिला के जो भी सिचुएशन अभी दिखाई दे रही है सामने, वो तो यही दिखाई दे रही है कि चार्ट्स बुलिश हैं, Open Interest तो उतना बना नहीं है, एफ आई आईज बुलिश है, क्लाइंट बेरिश है, प्रो थोड़ा न्यूट्रल ही है, ठीक है। इसको थोड़ा मैं न्यूट्रल कह दूँ, क्या कह दूँ इसको, चलो ये तो बुलिश ही दिखाई दे रहा है, ऑप्शन डेटा तो बुलिश ही है, और जो फ्यूचर फ्यूचर्स डेटा है वो बेरिश है, ठीक है। यही एक दिक्कत है यहाँ पर कि ये ऑप्शंस में बुलिश हैं, फ्यूचर्स में बेरिश हैं। और अभी तो मैं यही कहूँगा कि थोड़ा कॉल या स्प्रेड्स में ही ट्रेड करिएगा, और विथ लो पोजीशन साइज मैं बोल देता हूँ यहाँ पर, विथ लो पोजीशन, ठीक है। अभी थोड़ा लो पोजीशन रख के ट्रेड करिएगा, उसका रीज़न मैंने आपको बता दिया। तो कोई भी खासा एनालिसिस करने जैसा तो अभी नहीं है यहाँ पर कुछ भी।
लेकिन हाँ ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड पर आज मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया और वहीं बैंक Nifty ने भी अराउंड वही जहाँ पर पिछला रेजिस्टेंस था उसी के आसपास मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया यहाँ पर, ठीक है। और जो भी चार्ट स्ट्रक्चर है वो बुलिश साइड पर ही अभी इंडिकेट कर रहा है। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty और bank Nifty analysis. I hope ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, Sensibull के हिंदी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा कर ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए and have a safe and happy trading Sensibull. Bye bye.